उत्तर प्रदेश और बिहार से संबंधित दो प्रमुख खबरें शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई हैं, जो कि जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आप इन दो राज्यों से बिलोंग करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में एक नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो रहा है, जिसके माध्यम से प्राइमरी से लेकर के उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंतर्गत आने वाली सभी भर्तियां इसी आयोग के माध्यम से कंडक्ट कराई जाएंगी। अब जैसा कि आपको ज्ञात होगा, 2022 में tgt pgt का भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था, जिसमें अभ्यर्थियों की अब ये मांग है कि आयोग गठन कब होगा कब नहीं होगा वो तो ठीक है, लेकिन 31 मार्च को बहुत सारे अभ्यर्थी जो शिक्षक थे टीजीटी और पीजीटी के पोस्ट पर वो रिटायर हो चुके हैं। तो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर अभ्यर्थियों ने एक अपना एक तरीके से डिमांड कह सकते हैं वो उन्होंने रखा है कि जो पहले से पद विज्ञापित हैं उसमें पदों की संख्या में वृद्धि की जाए, क्योंकि बहुत सारे टीचर रिटायर हुए होंगे। हालांकि 2022 में जो पद विज्ञापित हुए थे उसमें इकतालीस सौ तिरसठ पदों का विज्ञापन जारी किया गया था, जिसमें से टीजीटी की अगर बात करें तो पैंतीस सौ उनतालीस पद और पीजीटी की बात करें तो 624 पद के लिए ये विज्ञापन जारी हुआ था। तो अब अभ्यर्थियों की मांग यह है कि आयोग गठन जल्द से जल्द हो, ताकि ये परीक्षा जल्द से जल्द हो पाए, क्योंकि जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग में जितने भी सदस्य थे वो सबको ही रिटायर हो चुके हैं और नया उसमें कोई भी चयन हो ही नहीं रहा है, क्योंकि प्रदेश सरकार नए आयोग के गठन के लिए प्रतिबद्ध दिख रही है। हालांकि ये आयोग कितना बना है, क्या हुआ है, कुछ जमीनी स्तर पर कुछ भी खबर अभी तक निकल करके नहीं आ रही है। तो ये तो पहले से जो भर्तियां जिनका विज्ञापन जारी हो चुका है वो सब भी पेंडिंग है। इसके अलावा नई शिक्षक भर्ती और यूपी टेट का मामला भी इसी आयोग की वजह से पेंडिंग पड़ा हुआ है। अब आते हैं बिहार की प्रमुख शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई खबर के बारे में। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, कल एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी को सूचित किया था कि कार्मिक विभाग के माध्यम से वित्त विभाग को एक प्रपोजल भेजा गया था, जो बीपीएससी के माध्यम से परीक्षा होनी है सुपर टेट की, उसके बाद से नई सैलरी कितनी हो जाएगी, क्योंकि राज्य सरकार ने 10 से 15 प्रतिशत यहां पर वृद्धि के लिए बोला था। यहां पर मूल वेतन आप देख पा रहे होंगे पच्चीस हजार प्राइमरी के लिए डिसाइड किया गया था और पदों की संख्या पचासी हजार चार सौ सतहत्तर डिसाइड किया गया था और इसको स्वीकृति मिल गई थी। ये मूल वेतन है। इसके बाद से फाइनल वेतन कितना होगा इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे जो कि आज ही के दिन प्रकाशित हुआ है। आप स्क्रीन पर देखिए, पहली से बारहवीं तक के लिए एक लाख अठहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। ये डायरेक्ट टीचर्स की भर्ती है। इसके अलावा नॉन टीचिंग जॉब्स, क्योंकि विद्यालय में जो क्लर्क होते हैं ये सब भी तो हायरिंग होनी है, तो इन सबको मिलाकर के लगभग ढाई लाख पदों का आंकड़ा प्रदेश सरकार के द्वारा बताया जा रहा है, ठीक है, जिसमें जो टीचर होंगे उनके लिए एक लाख अठहत्तर हजार पद होंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या अब नया वेतन हो जाएगा। देखिए मूल वेतन 25 से बत्तीस हज़ार रुपया तय किया गया है। वो अलग अलग ग्रेड के लिए, कहने का मतलब कि प्राइमरी के लिए अलग, उच्च प्राथमिक के लिए अलग, टीजीटी पीजीटी इस प्रकार से अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ग एक से पाँच के लिए आप देख पा रहे होंगे टोटल पद जो है पचासी हज़ार चार सौ सतहत्तर है और मूल वेतन इनके लिए पच्चीस हज़ार डिसाइड किया गया है। और न्यूनतम और अधिकतम वेतन जो इनका होगा वो पैंतीस से सात, पैंतीस हज़ार सात सौ से लेकर के अड़तीस हज़ार सात सौ के बीच में होगा, ठीक है। इसी प्रकार से वर्ग छः से आठ के लिए देख सकते हैं, इनका वेतन चालीस हज़ार अस्सी से लेकर के तैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस के बीच में होगा। इसी प्रकार से वर्ग नौ से दस और वर्ग ग्यारह से बारह आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रक्चर आप समझ लीजिए कि किस प्रकार से ये वेतन डिसाइड किया गया। देखिए, मूल वेतन तो पच्चीस हज़ार है प्राइमरी के लिए, डीए यहाँ पर दस हज़ार पाँच सौ होगा। उसके बाद से एच आर ए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस, और डीए का मतलब होता है डियरनेस अलाउंस यानी महंगाई भत्ता, और हाउस रेंट अलाउंस यानी कि जो मकान के किराए के लिए आपको भत्ता दिया जाता है वो एक हज़ार रुपया दिया जाएगा, मेडिकल के लिए एक हज़ार रुपया दिया जाएगा। इस प्रकार से कुल जो वेतन बनेगा वो सैंतीस हज़ार पाँच सौ बनेगा और उसमें से ईपीएफ जो पीएफ आपकी कटौती होती है वो अठारह सौ कट करके आपको पैंतीस हज़ार सात सौ रुपये इन हैंड मिलेगा। ये है प्राइमरी का सैलरी स्ट्रक्चर। इसी प्रकार से छः से आठ के लिए आप देख सकते हैं, इसके लिए जो मासिक वेतन होगा जो इन हैंड मिलेगा वो मिलेगा चालीस हज़ार अस्सी रुपया। नौ से दस के लिए आप देख सकते हैं चौवालीस हज़ार चार सौ साठ और ग्यारह से बारह के लिए आप देख सकते हैं पैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस। तो एक सम्मानजनक और बहुत बेहतरीन सैलरी दी जा रही है बिहार राज्य सरकार के द्वारा, जो नई नियमावली जारी किया गया उसके बाद से, क्योंकि पहले जो बिहार में शिक्षकों की सैलरी होती थी वो अन्य राज्यों की तुलना में कम होती थी, क्योंकि यहाँ पर ये राज्यकर्मी का दर्जा नहीं प्राप्त है, बल्कि नियोजित संस्थाओं के माध्यम से इन, इन भर्तियों को कंडक्ट कराया जाता था। लेकिन नियमावली में बदलाव के बाद से अब ये bpsc supertet की परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया और उसके माध्यम से जो शिक्षक चयनित होकर के आएंगे वो राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त करेंगे, साथ ही साथ एक बेहतरीन सैलरी के साथ अब नियुक्त होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।